तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा, इतनी खास क्यों है ये तारीख? ये तारीख वो कौन सी तारीख है, वो कौन सी डेट है जिस तारीख से कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ खास होने वाला है। 16 दिसंबर से लेके और 31 दिसंबर थर्टी फर्स्ट, ये जो समय होगा, ये समय कैसा रहने वाला है, क्योंकि बहुत कुछ खास होने वाला है। ये क्या है ये हम जानेंगे। और पांच बड़े राजयोग का भी निर्माण हो रहा है, परंतु एक दुर्योग का भी निर्माण होने जा रहा है। तो हम समझेंगे कि ये जो राजयोग बन रहे हैं और दुर्योग बन रहे हैं, इनका क्या प्रभाव होगा। और ये वीडियो आप लोगों के मांग के ऊपर बन रही है। बहुत सारे लोगों के कमेंट आए, फ़ोन कॉल आए, व्हाट्सएप में भी मैसेज आया, क्योंकि मैं कुछ समय पहले नवंबर में ही एक वीडियो बनाया था, सीरीज पूरी सभी राशियों के लिए, कि जीवन में देखा जाए तो हर समस्याएं पहले से बनी है, बहुत सारी समस्याएं बनी हैं, परंतु जब आप वीडियो देखते हैं, कोई आज देखे आपकी बहुत अच्छा होने वाला है, कल देखते हैं कि बहुत बुरा होने वाला है, तो बहुत सारी वीडियो देख के आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उसमें आपको कंफ्यूजन इतना ज़्यादा हो जाता है कि समझ में नहीं आता कि होने वाला क्या है। तो मैंने पूरे महीने का बनाया था कि जो सभी ग्रहों का परिवर्तन, उदय अस्त आदि सब हो रहे हैं, सभी का क्या प्रभाव होगा। तो इस महीने थोड़ी लेट जानकारी मिली, परंतु ये बहुत खास है क्योंकि ये जो समय है बहुत महत्वपूर्ण। आइए जान लेते हैं कौन से राजयोग बनने जा रहे हैं, कौन से दुर्योग, फिर जानेंगे क्या प्रभाव होगा और फिर लास्ट में हम जानेंगे कि आपको क्या सावधानी रखनी चाहिए। तो 16 दिसंबर को सूर्य अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और 28 दिसंबर को मंगल। तो मंगल जैसे ही राशि परिवर्तन करेंगे 28 दिसंबर को, तो ये बृहस्पति से नवम पंचम राजयोग में आ जाएंगे। दूसरी चीज, सूर्य और मंगल ये सौर योग का निर्माण करेंगे। नवंबर में ही ये राजयोग बना था, परंतु बीच में खत्म हो चुका था, फिर से ये राजयोग बनने वाला है और ये लंबे समय तक चलने वाला, क्योंकि मंगल का ये परिवर्तन बहुत लंबे समय के लिए है। और साथ में सूर्य भी, जैसे आपने पहले वीडियो देखा होगा, उसमें हमने सूर्य की और नवम पंचम राजयोग की खाली बात की थी, परंतु इस बार दो नवम पंचम राजयोग बन रहे हैं। एक तो मंगल बना रहे हैं देवगुरु बृहस्पति से नवम पंचम राजयोग, क्योंकि मंगल धनु राशि में अब गोचर करेंगे, सूर्य भी धनु राशि में गोचर करेंगे, और सूर्य भी बना रहे हैं देवगुरु बृहस्पति से नवम पंचम राजयोग। और सूर्य और मंगल ये एक साथ हो जाएंगे तो सौर योग बन जाएगा। तो ये तीन हो गए। इसके अलावा बुधादित्य योग बनने वाला है सूर्य और बुध साथ में हो जाएंगे। इसके अलावा लक्ष्मी नारायण योग बनने जा रहा है। लक्ष्मी नारायण योग ऐसे बनेगा कि शुक्र 25 दिसंबर को अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं, अपनी राशि को छोड़ के अब मंगल की राशि वृश्चिक राशि में 25 दिसंबर से गोचर करेंगे और बुध धनु राशि से वृश्चिक राशि में वक्री हो जाएंगे और फिर ये शुक्र के साथ बैठ के और बनाएंगे लक्ष्मी नारायण योग। तो कहना चाहिए कि ये चार पांच राजयोग बन रहे हैं, परंतु एक दुर्योग भी बन रहा है। वो दुर्योग कौन सा है? क्योंकि जैसे ही शुक्र आ जाएंगे वृश्चिक में, वैसे ही सूर्य और मंगल से ये द्वादश भाव में हो जाएंगे। क्योंकि शुक्र कौन है? सुखों के कारक, दाम्पत्य के कारक, प्रेम के कारक, तो ये द्वादश का संबंध इनसे बन जाएगा। दूसरी चीज, बुध जैसे ही वक्री अवस्था में आएंगे और फिर ये भी सूर्य और मंगल से द्वादश भाव में बैठ जाएंगे, द्वादश का संबंध बन जाएगा इनका। तो ये भी ठीक बात नहीं, इसलिए ये दुर्योग का निर्माण होने जा रहा है, तो इसका भी प्रभाव हम जानेंगे। तो आइए जान लेते हैं <clears throat> कि क्या प्रभाव पड़ने वाला है। ये जो राजयोग बन रहे हैं और 16 तारीख से 31 तारीख के बीच में जितने भी परिवर्तन हो रहे हैं सभी ग्रहों के स्थितियों में परिवर्तन, उनका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो यदि आपके जीवन में डर था, बहुत ज़्यादा आप किसी भी कारण से बहुत ज़्यादा चिंतित थे, बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर भय था, क्या होगा कैसे होगा, तो ये भय अब दूर होने वाला है। और यदि आप गंभीर बीमारियों से ग्रसित थे, उनमें भी अब धीरे धीरे आपको राहत मिलती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा आपके जीवन में यदि धन को लेकर समस्याएं थी, पैसा नहीं आ रहा था, कहीं ना कहीं मनी की समस्याएं थी, तो अब धन आगमन होना चालू हो जाएगा। अर्थात आपके करियर में भी, क्योंकि जब आपके करियर में अच्छी स्थिति बनेगी तभी तो धन आएगा, और यदि आप व्यापारी हैं तो आपका व्यापार आगे बढ़ने वाला है। साथ में देखा जाए तो यदि आप बहुत ज़्यादा परेशान थे अपने बॉस से, या बड़े भाई का सहयोग नहीं मिल रहा था, वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी, तो बड़े भाई का सहयोग भी मिलेगा और बॉस का भी सहयोग मिलेगा, साथ मिलेगा, जिससे आपको अपने करियर में बेहतर स्थिति देखने को मिलेगी। इसके अलावा जो ड्रीम थे आपके, इच्छाएं थी, बहुत समय से आप प्रयत्न कर रहे थे ये पूरा हो जाए, परंतु नहीं पूरे हो रहे थे, तो अब उनमें स्पीड आएगी और आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। इसके अलावा यदि पैतृक संपत्ति से संबंधित कोई समस्याएं थी, लड़ाई, क्योंकि बहुत लोगों को जैसे बंटवारा होता है तो ज़मीन को लेके या किसी भी विषय को लेके वाद विवाद की स्थिति बन जाती है। खासकर यदि ज़मीन के लेके या घर की घर की बात हो गई, प्रॉपर्टी हो गई, कोई भी प्रॉपर्टी ले लीजिए, तो उसको लेके यदि समस्याएं हैं तो ये दूर होने वाली हैं। घर परिवार में यदि कलह का माहौल बना हुआ था, उसमें अब खुशी का माहौल बनने वाला है, आपस में प्रेम व्यवहार बढ़ने वाला है। इसके अलावा देखा जाए तो यदि अभी तक आपके जीवन में संघर्षों को लेके बहुत ज़्यादा चिंताएं थी, संघर्ष था, बहुत ज़्यादा कंपटीशन था, तो अब कंपटीशन में आपकी विजय होने वाली है। कंपटीशन की वजह से यदि कहीं ना कहीं आप हार जा रहे थे, आप कोई परीक्षा प्रतियोगिता में भाग लिए थे, वहाँ पर आपको असफलताएं मिल रही थी, अब सफलताएं मिलेंगी। साथ में जो लोग सोशल मीडिया में वर्क करते हैं, क्रिएटर हैं, यदि आप यूट्यूब क्रिएटर हों या फेसबुक में हों, इंस्टाग्राम में, किसी भी सोशल मीडिया में हों, यदि सोशल मीडिया से संबंधित आप काम करते हैं तो आपको अब सफलताएं मिलने वाली हैं, आपकी स्थितियों में सुधार होने वाला है। तो प्रिय दर्शकों, इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण बात कि आपके दाम्पत्य जीवन में भी अब पहले से तो बेहतर स्थिति होगी, परंतु ये जो लाभ आपने सुने, परंतु अब हमें सुनना है कि सावधानी क्या रखना है, समझना है आपको, और बड़े ध्यान से इसको सुनिएगा, क्योंकि सावधानी रखेंगे तभी ये रिजल्ट मैंने जो पहले बताए वो आपको पूरी तरह मिल पाएंगे। एक तो दाम्पत्य जीवन पहले से तो बेहतर होगा, परंतु पूरी तरह नहीं, तो आपको अपने दाम्पत्य जीवन को बेहतर बनाना होगा, अपने पार्टनर का, लाइफ पार्टनर का ध्यान रखना होगा, उनके स्वास्थ्य का, और आपके बीच में वाद विवाद की स्थिति ना बने इस बात का भी ध्यान रखना होगा। इसके अलावा आपको अपने स्वास्थ्य में भी सुधार करने के लिए योग प्राणायाम करते रहें और स्वास्थ्य का ध्यान रखें। स्वास्थ्य में सुधार तो होने वाला है, परंतु सावधानी भी आपको रखना होगा। इसके अलावा आप गाड़ी वाहन चलाते समय सावधान रहें, या यात्रा यदि आप कर रहे हैं वहां पर भी सावधान रहें। यात्रा करते समय समस्याएं हो सकती हैं, चोट चपेट की घटनाएं हो सकती हैं, तो इन बातों का आपको ध्यान रखना होगा और जल्दबाजी में कोई भी निर्णय आपको नहीं लेना है। ये दो तीन बातें हैं, इनका आपको ध्यान रखना है, सावधानी रखना है, क्योंकि यदि इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं तो ये जो लाभ मिलने वाले हैं वो बहुत कम हो जाएंगे। अब प्रिय दर्शकों, हमने सावधानी भी समझ ली। अब यहाँ समझने वाली बात क्या है कि ये जो समय है ये महत्वपूर्ण क्यों है, खासकर ये जो तारीख आपने पढ़ा कि ये तारीख बहुत खास है, कौन सी तारीख? 16 दिसंबर से लेके 31 दिसंबर, परंतु इसमें भी 28 दिसंबर से 25 दिसंबर से लेके और 28 दिसंबर और 31 दिसंबर, ये 2 से 3 तारीख हैं जो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। खासकर 28 से लेके 31 दिसंबर। तो ये जो समय है, तो इस समय आपके जीवन में बहुत कुछ बदलने वाला है। क्यों बदलने वाला मैंने ये बता दिया, क्योंकि ये पांच बड़े बड़े राजयोग हैं, इनका लाभ आपको मिलेगा। परंतु एक बात मैं लास्ट में ज़रूर कहना चाहूँगा, जो मैं हमेशा कहा करता हूँ कि आप अपनी जन्म कुंडली में ग्रह स्थितियों को ज़रूर चेक करिए, क्योंकि ये जो ग्रह राजयोग बनाने जा रहे हैं या दुर्योग, इनकी क्या स्थिति है, ये कहीं बहुत ज़्यादा पीड़ित तो नहीं है, कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में तो नहीं है। यदि कमज़ोर हैं, पीड़ित हैं, तो ये फिर उतना अच्छा रिजल्ट आपको नहीं दे पाएंगे। तो फिर आपको लग सकता है कि जो बताया गया वैसा हमारे साथ हुआ नहीं, परंतु ये मजबूत अवस्था में है तो आपको रिजल्ट ये देंगे। आप खुद देखिए, चेक करिए, या तो आप अपनी कुंडली का विश्लेषण भी करवा सकते हैं और जान सकते हैं कि ये घटनाएं आपके साथ घटित होने वाली हैं या नहीं, इनका लाभ आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो प्रिय दर्शकों, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये जो हमारी सीरीज है, तो इसे जैसे आप लोगों को कमेंट थे, ये सीरीज को हर महीना बता बनाया जाए और स्टार्टिंग में ही, तो मेरा प्रयत्न होगा कि जनवरी से स्टार्टिंग में जितना जल्दी हो सके, जिससे पूरे महीने का आपको समराइज करके मैं बता सकूं कि क्या होने वाला है, अच्छा बुरा सबको मिला के कैलकुलेशन एक साथ आपको मालूम पड़ सके, जिससे आपको कन्फ्यूजन बहुत सारी वीडियो देख के ना हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।